हेलो व्यूअर्स, आज हम आपको बताने वाले हैं कि आप कैसे अपने Keyword research को यूज़ करिए जिससे कि आपका SEO अच्छे से हो जाए। तो why keyword research is important for SEO. तो सबसे पहले हम ये जानते हैं Keyword research क्या होता है। जब आप ये फाइंड आउट करते हैं कि कौन सा वर्ड ऑनलाइन पॉपुलर चल रहा है तो उस वर्ड को फाइंड आउट करना ही Keyword research कहलाता है। तो Keyword research SEO के लिए, अब SEO आप जानते होंगे सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, जिससे कि आपका वीडियो ज़्यादा रैंक करे। तो उसके लिए आपको सबसे पहले ये पता करना पड़ेगा कि लोग ढूंढ क्या रहे हैं ऑनलाइन। अगर लोग जो चीज़ ढूंढ रहे हैं वो अगर आप उस पर वीडियो बनाते हैं तो आपका वीडियो ज़्यादा चलता है। और आपको ये अंडरस्टैंड करना पड़ेगा, ये जानना पड़ेगा कि आपका कंपटीशन किस लेवल पे है, जिस वर्ड को आप चूज़ कर रहे हैं उसमें कंपटीशन ज़्यादा है कि कम है। अगर कंपटीशन ज़्यादा है तो आप उस पर वीडियो बाद में बनाइएगा, जब आपका चैनल रैंक करने लगे, वीडियो रैंक करने लगे और आपको ज़्यादा लोग जान लें, तो ज़्यादा कॉम्पिटिटिव वर्ड पे अगर आप वीडियो बनाइएगा तो आपका वीडियो सर्च में आएगा। अदरवाइज़ आप लो कंपटीशन वाले वर्ड्स को आइडेंटिफाई करिए और अपॉर्चुनिटी लीजिए कि आपका भी वीडियो रैंक करे। तो लो कंपटीशन वाले जब वर्ड को आप चूज़ करिएगा तो आपका वर्ड जो, आपका वीडियो जो है वो रैंक करेगा। और आपको ये भी पता करना पड़ेगा कि लोग किस पर्पस से उस वर्ड को ढूंढ रहे हैं जिसको आपने अपने वीडियो में यूज़ किया है। जैसे कि SEO जो है, ज़्यादातर जितने भी क्रिएटर होते हैं वो ज़रूर ढूंढते हैं, या Keyword research जो होता है वो लोग ज़रूर ढूंढते हैं, क्योंकि सभी चाहते हैं कि उनका वीडियो रैंक करे। लेकिन आपको ये समझना पड़ेगा कि किस पर्पस से लोग इस वर्ड को ढूंढ रहे हैं। जैसे न्यू ईयर पे लोग केक ज़रूर काटते हैं और अपनी पार्टी को सेलिब्रेट करते हैं, तो जिसमें सबसे ज़्यादा डिमांड चॉकलेट केक की होती है, तो आप अगर उसमें कुछ इनोवेटिव कर पाते हैं और सप्लाई अपनी अच्छी कर देते हैं तो आपका बिजनेस भी बढ़ेगा और लोग क्रिसमस केक करके आपका वीडियो सर्च करेंगे तो उसमें आप कुछ इनोवेटिव डाल सकते हैं, जैसे इम्पोर्टेड चॉकलेट केक या डेकोरेटिव चॉकलेट केक या इस टाइप से कुछ करके अगर नया आप वर्ड उसमें डाल देते हैं तो आपका केक जो है ज़्यादा लोग देखेंगे। या रम मेड चॉकलेट केक, तो लोग इसको ढूंढते हैं कि कोई नया चीज़ मिल जाए तो उसको वो ज़्यादा लेना पसंद करते हैं। Assist in generating new content idea. अब आप इसीलिए इसीलिए हमने बताया कि आप अपने आइडिया को इनोवेटिव और न्यू बनाइए, जैसा चल रहा है वैसे ही नहीं वीडियो बनाइए, कुछ हट के वीडियो जब बनाइएगा तो लोग देखना ज़्यादा पसंद करेंगे। जैसे आप अपने उसमें एनिमेशन भी डाल सकते हैं, आप क्रिएशन वीडियो केक का दिखा सकते हैं, आप अपनी पॉपुलैरिटी दिखा सकते हैं, आप उसमें ये दिखा सकते हैं कि कितना ज़्यादा लोग आपके केक का डिमांड करते हैं। तो आप अपने एरिया में अगर पॉपुलर होंगे तो लोग आप ही के पास केक लेने को आएंगे और इससे आपका जो है वो बिजनेस बढ़ेगा। तो वीडियो इसी भी इसी तरह से अगर आप अच्छे कीवर्ड यूज़ करते हैं, लो कंपटीशन वाला वर्ड यूज़ करते हैं और ऐसी चीज़ों पे अपने वीडियो बनाते हैं जिसकी डिमांड ज़्यादा है, लोग ज़्यादा देखना पसंद करते हैं और जिनकी जिसकी ज़रूरत ज़्यादा है तभी वो वीडियो लोग देखेंगे। अब कीवर्ड जो होता है दो तरह का होता है, जो हम पहले भी अपने वीडियो में बता चुके हैं, तो आप उसको देख लीजिएगा, जिसमें लॉन्ग टेल कीवर्ड और शॉर्ट टेल कीवर्ड यूज़ होते हैं। अब लॉन्ग टेल कीवर्ड क्या होते हैं, जिसमें आपका टैग जो होता है वो बड़ा बड़ा होता है और शॉर्ट टेल में एक वर्ड दो वर्ड का होता है। तो शॉर्ट टेल कीवर्ड जो होता है वो गूगल ज़्यादा जल्दी सर्च कर लेता है बनस्पत लॉन्ग टेल के, क्योंकि लॉन्ग टेल में बहुत देर तक उसको सर्चिंग करनी पड़ती है, जिससे कि उसको टाइम लगता है, और शॉर्ट टेल कीवर्ड जो होते हैं वो ज़्यादा जल्दी सर्च में आते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि अपने वीडियो की टाइटल दो तीन वर्ड की रखिएगा तो वो सर्च में जल्दी आएगा। Keyword research टिप अब क्या है, आपको ये देना चाह रहे हैं कि add keyword cluster on one page. तो आप अपना जब ये कीवर्ड क्लस्टर मीन्स है ढेर सारे कीवर्ड का को आप अपने एक पेज पे जब ऐड करते हैं तो उसके कोई ना कोई वर्ड रैंक करता है और आपका वीडियो जल्दी सर्च में आ जाता है। Look at a Google suggested phrases, और अगर कुछ नहीं आपको समझ में आ रहा है तो गूगल पे अपने फ्रेजेस को सर्च करिए और उन टैग्स को अपने वीडियो में लगाइए, उन हैशटैग को अपने वीडियो में लगाइए, जिससे कि आपका वीडियो जल्दी रैंक करे और जल्दी लोगों के सर्च में आए। और सबसे बढ़िया बात है कि कॉमनली आस्क्ड क्वेश्चन को फाइंड आउट करिए कि ज़्यादातर लोग क्या पूछ रहे हैं इंटरनेट पे या वीडियो में या यूट्यूब पे। तो जो ज़्यादा चीज़ पूछ रहे हैं उसी चीज़ों को जब आप यूज़ करिएगा, उसी पे वीडियो बनाइएगा तो आपकी वीडियो जल्दी रैंक करेगी। अब हमको ये पता होना चाहिए कि कौन से ऐसे फ्री keyword research टूल हैं जिनकी मदद से हम लोग अपने वर्ड को, कीवर्ड को रिसर्च करके फाइंड आउट कर सकते हैं। तो हमने कुछ ये ढूंढा है गूगल से, इसमें है Moz keyword explorer for the best all round free SEO keyword research tool. तो इसको आपको लॉगिन करके उसमें अपने को एनरोल करके तब आप इसमें कीवर्ड को ढूंढ पाइएगा। गूगल कीवर्ड प्लानर सभी जानते हैं फॉर रिसर्चिंग पेड कीवर्ड, ये आपको जब पेमेंट करते हैं तब आपको मिलता है। और सेमरश फॉर एडवांस SEO प्रोफेशनल के लिए है। और क्वेश्चन डीबी जो है वो आपको वो सारे क्वेश्चंस दे देगा जो लोग ऑनलाइन पूछ रहे हैं, जिससे आपको पता लग जाएगा कि कौन से कीवर्ड पे आप वीडियो बनाइए। जैक्सी फॉर एफिलिएट मार्केटिंग है, तो एफिलिएट मार्केटिंग के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। कीवर्ड अगर आप एफिलिएट मार्केटिंग करते हैं तो वहाँ पर भी हैशटैग लगाने से आपका कीवर्ड लगाने से आपका वीडियो रैंक करेगा। Keyword surfer for free SEO keyword research browser extension, तो ये SEO का रिसर्च ब्राउज़र एक्सटेंशन है, तो ब्राउज़र में आपको इसको एक्सटेंशन को लगाना पड़ेगा, तो कीवर्ड सर्फर जो है ये यूज़ हो जाएगा और आपका वीडियो जो है उसके लिए वो कीवर्ड दे देगा जो जल्दी उसको रैंक करेगा। So this is all today viewer. If you like this information please share and subscribe my channel. Ratan Agarwal IT informer. Thank you.